हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Hindi trick and masti में। दोस्तों, अगर आप bhim app का यूज कर रहे हैं और बार-बार आपके मोबाइल स्क्रीन में faild to verify number का मैसेज आ जा रहा है और आपका mobile number verify नहीं हो पा रहा है, तो ये video आपके लिए है। आप video को पूरी देखिए, आपको इस video में इसका सॉल्यूशन बताने जा रहा हूँ। तो दोस्तों, ये जो प्रॉब्लम है, समस्या है, वो दो तीन कारणों से आती है। तो दोस्तों, इसके लिए आपके मोबाइल में दो तीन समस्याओं में से कोई एक समस्या हो सकती है। तो आइए इसके ऊपर में हम लोग विस्तार से चर्चा करते हैं। दोस्तों, पहली बात यह है कि पहला कारण यह है कि जो मोबाइल आप वेरीफाई नंबर कराना चाहते हैं उसे आप यह सुनिश्चित कर लें कि आपके बैंक अकाउंट में वही mobile number लिंक है। अगर आपके बैंक अकाउंट में वह नंबर लिंक नहीं है और आप वेरीफाई कराना चाह रहे हैं तो आप फेल टू वेरीफाई वाले समस्या से सामना करना पड़ सकता है। और दूसरी बात यह है कि जिस नंबर से आपका मोबाइल वेरीफाई होने वाला है उस नंबर में आप यह जांच लें कि आपके पास पर्याप्त बैलेंस है या फिर आपके रिचार्ज की वैलिडिटी अभी उपलब्ध है और उस नंबर में आपका एसएमएस आ एवं जा रही है। अगर आपके पास रिचार्ज ख़त्म हो गया है या फिर आपका एसएमएस सेवा बंद कर दी गई है तो आपका mobile number verify faild बता सकता है। तो ये चेक कर लें। अगर इसके बाद भी आपके पास समस्या जस की तस बनी हुई है तो आपको तीसरी और सबसे महत्वपूर्ण बात पर ध्यान देना चाहिए। दोस्तों, तीसरी और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि आपको अपने मोबाइल के सेटिंग्स में जाना होगा और वहां से आपको एप्लीकेशन या ऐप मैनेजर या ऐप को खोजना पड़ेगा। दोस्तों, यह हर एक कंपनी में अलग-अलग नाम से आती है। किसी कंपनी में आपको ऐप्स के नाम से मिल सकता है, किसी में आपको एप्लीकेशन के नाम से मिल सकता है और किसी में आपको ऐप मैनेजर के नाम से मिल सकता है। तो आपको अपने सेटिंग में जाके एप्लीकेशन मैनेजर के सेटिंग को खोज लेना है। और चलिए, मैं यहाँ फिलहाल वीवो का फ़ोन यूज़ कर रहा हूँ, तो इसमें हम सेटिंग में जाके मोर सेटिंग में जाके एप्लीकेशंस पर क्लिक करते हैं। उसके बाद आपको इंस्टॉल पर क्लिक करना है। वहाँ से आपके मोबाइल में जो भी एप्लीकेशन इंस्टॉल है सब आपको डिस्प्ले होने लगेगा, शो होने लगेगा। उसमें आपको bhim app को खोज लेना है। दोस्तों, bhim app खोजने के बाद उस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद वहाँ से आप क्लियर कैच, क्लियर कैचे भी कर सकते हैं और उसके बाद आप परमिशंस में जा सकते हैं और वहाँ से आप देख सकते हैं कि आपके पास जो bhim app में परमिशन चाहिए वो सभी परमिशन ऑन है या नहीं है। अगर कोई परमिशन आपका ऑन नहीं है तो उसे ऑल परमिशन पर ऑन कर दें, उसे ऑल परमिशन दे दें। इसके बाद आप बैक आ जाएं और फिर से आप भीम, bhim app को ओपन करें। इसके बाद आप अपना सिम सेलेक्ट करें, वही जो आपका बैंक अकाउंट में लिंक सिम है उसी को सेलेक्ट करें और वहां से आप वेरिफिकेशन प्रक्रिया होने दें। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि इसके बाद आपके मोबाइल में सफलतापूर्वक mobile number verify हो जाएगा और bhim app का आप बहुत ही आसानी से उपयोग कर सकते हैं। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि आपको video पसंद आया होगा। तो प्लीज़ video को लाइक कर दें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ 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 हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें और बगल में आए बेल आइकन को दबा दें।